हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें राधे का एक पिज़ा लेवर थी उसको पिज़ा और मोमोस इतना पसंद था कि वो अपनी शादी वाले दिन तयार होकर पिज़ा और मोमोस खा रही थी तब ही उसकी माँ शारदा आकर उसी ऐसे खाते देखकर कहती है अरे ओ पिज़ा मोमोस की दिवानी आज तो खुद पर थोड़ा कंट्रोल कर लेती बरात आ गई है बाहर और यहाँ दुलन मोमोस और पिज़ा खाने में बिज़ी है थोड़ी तो शर्म कर लेती लड़कियों को तो यहाँ फूरसत नहीं मिलती अपने शादी में खाना खाने की माँ देखो माना की मेरी शादी है लेकिन मुझसे भूखा नहीं रहा जाता मेरी भूख का इलाज ये मोमोस ही है ठीक है जल्दी इनको खतम कर और बाहर चल अपना पीज़ा और मोमोस खतम करके राधिका शा सास निर्मला और ननत सिया के साथ बहर रेस्टूरेंट में खाना खाने जाती है जहां राधिका उससे मेन्यो काट दीती हुए बोलता है लीजिए राधिका जी आप ओडर करिए पहले जो आपको खाना है देख रही है सिया बेटा तेरा भाई शादी के दो दिन बाद ही ज खेड रहे है तो कर ओडर जो तुझे खाना है जी माजी वेटर एक हाफ तंदूरी मोमोस कुरकुरे मोमोस अनियन टोमैटो पिज़ा विद एक्स्ट्रा चीज और हां एक लेटिस मोमो पीज़ा मीडियम साइज अरे मैंने तुमको अपने ओडर के लिए बोला था तुमने स अपके लिए मंगवा लिया क्या नहीं रागव जी ये सब तो मेरे लिए है ये लीजे मैन्युकार आपको चो पसंद है आप वो ओडर कर दीजे रागव और उसके माँ एक दूसरे की शकले देखते हैं और फिर बैचारे अपने लिए भी कुछ ओडर कर लेते हैं कुछ ते इसमें क्या स्वाद आएगा माजी मोमो और पिज़ा मेरी जान है इनकी सेम टू सेम विराइटिया मैं सो बार क्या हजार बार भी खा सकती हो तो ये तो फिर भी अलग अलग है आपको इतने पसंद है वाभी मोमो और पिज़ा बहुत जादा चलो अब खाते हैं वरना सब थ खंडा हो जाएगा राधिका सबसे पहले इतने सारे खाने को खत्म कर लेती है और ये देखकर राघप बोलता है खाना खाया है या गटका है इतना सारा अकेले खा लिया वो भी इतनी जल्दी सचमेयार तम तो कमाल हो पूरा परिवार खाना खाकर घर आता है और आराम से अ जहू मेरी गाउं की मौसी आ रही है तुछ से मिलने तो शाम के खाने में कुछ अच्छा सा बना लियो अच्छा सा क्या माजी अरे जो तेरी पसंद हो या जो तुझे अच्छे से बनाना आता हो वही बना लियो इतना बोलकर निर्मला चली जाती है और राधिका उसके मौसी सुलोचना का स्वागत करते हुए बोलती है आओ आओ मौसी और कैसी हो ठीक हो ना गाउं में सब कैसे है सोहन भाईया और भावी ठीक तो है अरे अरे सुलोचना सब ठीक है लेकिन तु इन सब की जानकारी बैठ कर ले लियो इस उमर में मुझसे साधा देर खड़े न बहाराती है और उसको टेबल पर रखकर सुलोचना की पैर चुकर कहती है नमस्ति दादी मासी जी कैसी है और सफर कैसा रहा आपका मैं बढ़िया बहू सफर भी अच्छा निकल गया अरे निर्मला बहू तो तु बढ़ी सुन्दर और गुणी चुनके लाई है लला के बस मासी जहां किस्मत वहां सुन्जोग जुड़ गए अब आप जादा बाते मत करिये कमरे में जाकर फ्रेश हो जाईए लंबा सफर था भूख लगी होगी बहू ने अपने हाथों से आपके लिए खाना बनाया है सच में ये तो बहुत अच्छी बात है मैं अभी आती हू सुलोचना अपने कमरे से फ्रेश होकर बहार आती है तब तक राघव ओफिस से और सिया कॉलिस से घर आ जाती है और पूरा परिवार खाने की टेबल पर बैट जाता है तो राधिका वहां सब के सामने पीजा और मोमो सर्फ करती है ये देखकर निर्मला भोलती है बहू ये क्या मैंने तुझे कहा था कि कुछ अच्छा बना लियो जो तुझे आता हो बजार से मंगवाने को नहीं कहा था और वो भी ये मोमो सर्फ पीजा मा जी मैंने बाहर से नहीं मंगवाए हैं घर पर ही बनाए हैं अरे यही तो दो चीज़े हैं जो मुझे अच्छे से बनानी आती है लेकिन भावी दादी से कैसे खाएंगी अरे तु मेरी चिंता मत कर मेरी बहु ने अगर पत्थर भी बनाया होगा ना तो मैं जबा लेती ला बहु दे ये लीजिए मासी दादी जी और खाकर बताईए कैसा बना है राधिका सब को अपना बनाया पिज़ा और मोमोस सर्फ करती है जिसके बाद उसको खाकर सुलोचना समीत सब राधिका की तारीफ करते हैं और इतना ही नहीं सुलोचना तो जितने दिन वहां रहती उतने दिन रोज राधिका से मोमोस और पिज़ा बनवा बनवा कर खाती रहती ऐसे ही उसकी जाने की बाद एक दिन सिया और राधिका साथ में बैठी टीवी दिख रहे होते हैं और उसमें फूर चैलेंज देखकर राधिका को एक आईडिया आता है जिस पर वो बोलती है सिया क्यों ना हम दोनों भी ऐसा फूर चैलेंज करते हुए वीडियो बनाए और फिर उसे यूट्यूब पर अप्लोड करें भावी आप फूर ब्लोगर बनना चाती हो क्या नहीं देखो फूर ब्लोगर तो अलग-अलग जगा जाकर बढ़िया खाना खाते हैं वीडियो बनाते हैं फिर अप्लोड करते हैं लेकिन हम घर में रहकर ये सब कुछ करेंगे हम दो प्लेट में एक जैसा खाना परोस लेंगे फिर खाने का कॉम्पेटीशन करेंगे जो जीतेगा वो हानने वाले को पनिश्मेंट देगा कैसा लगा मेरा आइडिया आइडिया तो अच्छा है एक वीडियो बनाकर अप्लोड करके देखते हैं अगर चल गई तो आगे भी बना लिया करेंगे राधिका अपने आइडिया पर काम करना शुरू करती है और अगले दिन रागफ और सिया के साथ मिलकर बहुत सारे मुमुस बनाकर वो दो प्लेट में बराबर मुमुस रख कर रागफ को वीडियो बनाने का काम दे कर सिया को अपने सामने बैठाते हुए बोलती है वैलकम दोस्तो स्वागत है आपका हमारे चैनल में जिसका नाम है भुकर नरन भावी तो दोस्तो आज हम आपके सामने एक चैलेंज वीडियो लाए हैं इसमें मैं और मेरी भावी मुमुस ब्रतियोगिता करेंगे हम दोनों की प्लेट में बराबर बराबर मुमुस हैं जिसने भी पाच मिनट के अंदर ये सारे मुमुस खतम कर दिये वो जीत चाएगा और फिर जीतने वाला हारने वाले को पनिश्मेंट देगा तो चलिए गाइस शुरू करते हैं टाइमर लगा कर दोनों ननत भावी अपने चैनल के लिए मुमो प्रतियोगिता का वीडियो बनाती हैं और बहुत सारे मुमोस खाती हैं जिसमें जीत राधिका की होती है उस वीडियो में वो सिया को पनिश्मेंट देखकर उस वीडियो को पूरा करती है और फिर एडिटिंग करके अपलोड कर दिती है जिसके बाद देखते ही देखते उनका न्यू चैनल रातो रात ट्रेंडिंग में आ जाता है और पहली ही वीडियो में उनकी एक लाग सब्सक्राइबर हो जाते हैं ये देखकर राखव खुशी से राधिका को कहता है वाव राधिका तुमने तो कमाल कर दिया पहली वीडियो पर इतना सपोर्ट मिल रहे तुमें हाँ भावी अब हम डेली कुछ न कुछ बनाकर खाएंगे और वीडियो बनाएंगे सिया की ये बात नेमला सुन लेती है जो राधिका को आकर कहती है हाँ बहु तू तो थी ही पीज़ा मोमोस वाली अब मेरी बेटी को भी तुने ये सब खाने में लगा लिया है ताकि वो खा खा कर मोटी हो जाए और उसको कोई पसंद न करे नहीं मा जी ऐसे कोई बात नहीं है मैं क्यों ऐसा चाहूंगी सिया मेरी ननन नहीं बलकि मेरी बेहन है मैं उसका बुरा नहीं चाहूंगी और खाने के प्रत्योगिता हम रोज रोज नहीं करेंगे और जब कभी भी करेंगे तो खाना घर में ही बनाएंगे ताकि हमें कोई नुकसान ना हो हाँ मा आप चिंता मत करो और देखना इन वीडियो से राधिका और सिया इतने वेमस हो जाएंगे कि आपको सिया के लिए रिष्टा डूणना नहीं पड़ेगा अच्छे अच्छे रिष्टे खुद सामने से आएंगे और ये में खुद करना चाहती हूं मा भावी ने कोई जबरदस्ती नहीं की ऐसा है तो मुझे भी फेमस होना है बहू एक ट्रत्यों गिता तु मेरे साग भी करियो सच में मा जी हाँ भावी आप मैं और मा करेंगे ये कॉम्पेटिशन और इस वीडियो को हम अगले हफते डालेंगे ताकि लोग इंतजार करें हमारे व्लोग का निर्मला की रजामंदी मिलने के बाद अगले हफते राधिका बहुत टीस्टी से तीन पिज़ा बनाती है और उनका इस्तेमाल अपनी अगली वीडियो के लिए करती है जिसमें साज, बहु और ननद मिलकर इस चैलेंज को करते हैं जिसमें जीत निर्मला की होती है साथ ही उनके इस ब्लॉक को बहुत लोगो द्वारा पसंद किया जाता है जिससे उनको पॉपुलारिटी और पैसा दोनों मिलता है अंतमी राधिका सबको अपने पिज़ा और मॉमोस की रेसिपीज भी बताती है वरुन ने रेश्मा को खूप समझाया मगर ये तो फैस के आगे बीन बजाने जैसा था वो वरुन की बात को नजर अंदास करते हुए रोजाना जंक पूट खाने लगी थी कुछ दिन और बित्ते गए और एक बार फिर रेश्मा के पेट में जोड़ दार दर्ध हुआ और वो चिलाने लगी हाई बरुन बरुन मेरे पेट में बहुत तेज दर्ध हो रहा है रेश्मा बारवी पास करने के बाद आगे की पढ़ाई करने तिल्ले आ जाती है और एक बीजी में रूम लेकर अपनी सहेली रश्मिका के साथ रहने लगती है रेश्मा एक देहाती लड़की थी और रश्मिका एक शहरी लड़की थी रश्मिका को बाहर का खाना खाने का बहुत शौक था वो अपसर पिज़ा, बरकर, फ्राइज जैसी चीज़े खाती रहती थी धीरे धीरे उसने रेश्मा को भी इन सब चीजों का चस्का लगा दिया था रेश्मा भी अब बाहर का खाना ही खाती घर के खाने से उसे जैसे नफरत होने लगी थी एक दिन सुभा सुभा, अचानक रेश्मा की पेट में दर्द उठता है और रेश्मा चीखने लगती है रेश्मिका, हो रेश्मिका, जरा इधर आओ हाँ रेश्मा, रुको, बस पांच मिनट में आई रेश्मा का दर्द और बढ़ जाता है और वो और भी तेज़ चिला कर बोलती है ए, है मा, रेश्मिका, जल्दी आओ यहां दर्द के मारे मेरी जान निकले जा रहे ही है और तुम पता नहीं कौन से कामों में लगी हो रुको, मैं तुमारे लिए अभी नीम्बू पानी लेकर आती हूँ शायद कल काफी मसालेदार खाना खाने की वज़े से तुमारा पेट गरबर हो गया है तुम बस एक मिनट रुको, मैं बस अभी आई ऐसा कहकर रेश्मिका, जल्दी से उसके लिए निम्बू पानी लेकर आती है और रेश्मा उसे पी लेती है मगर फिर भी उसे आराम नहीं होता और वो चिलाती है रेश्मिका, उससे और बरदाश नहीं हो रहा है, है, मैं तो मर गई रेश्मा की चीखे सुनकर रेश्मिका उसे फटा फट होस्पिटल लेकर जाती है और एमरजनसी वार्ड में दाखले करवाती है जिसके बाद वो वेटिंग रूम में डॉक्टर के आने का इंतसार करती है और कुछ ही देर में डॉक्टर आते है और बोलते है देखिए रेश्मिका जी, आपकी सहली रेश्मा की तबियत काफी सीरियस है उनके स्मोल एंटेस्टाइन के अंदर सेमी डाइजेस्टिट फूड अटक गया है और ये फाइबरलेस फूड काफी खतरनाक है क्या आप बता सकती है कि उन्होंने कल रात को क्या खाया था डॉक्टर साब, कल हम एक पाटी में गए थे जहां हमने काफी सारा जंगपूट और मसालेदार खाना खाया था देखिये, प्रोबलम को अच्छे से अडेंटिफाइ करने के लिए हमें काफी सारे टेस्ट करने होंगे आप डोक्यूमेंट्स पर अपने सिगनेचर कर दीजे और ये कुछ दवाईया है, ले आईए जल्दी से रश्मिका जल्दी से सिगनेचर करती है और दवाईया ले आ दी है कुछ देर बाद डॉक्टर फिर से आकर बोलते है रेश्मा जी अब खत्रे से बाहर है थोड़ी ही देर में उन्हें डिस्चार्ज कर दिया जाएगा अब आपको उनका खास खैल रखना है उन्हें बाहर के खाने से दूर रखना है वरना उन्हें पाइल्स का भी खत्रा हो सकता है और दवाई टाइम पर देनी है और कोर्स खतम होने के बाद एक बार चैक अब जरूर करवाना आप पेमेंट करने के बाद उन्हें ले जा सकती है ठीक है डॉक्टर साब बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि मेरी सहेली ठीक हो गई रश्मी का पैसी जमा करवा के रेश्मा को पीजी ले आती है और उसे बाहर का खाना ना खाने की नसीहत देती है मगर उसे खुद बाहर के खाने की लद थी इसलिए उसने एक पिज़ा ओडर किया और खाने लगी वो अकसर रेश्मा को बाहर का ना खाने की कहती और खुद ही बाहर का खाने लगती ऐसे ही कई दिन तक चलता रहता है रेश्मा भी अब वापस बाहर का खाने लगी थी दिन बीटते गए और अब उन दोनों की पढ़ाई भी पूरी हो जाती है दोनों अपने अपने घर आ जाती है रेश्मा के घर में उसके रिष्टे की बात चलने लगी थी और उसकी शादी वरुन नाम के एक नौजवान से हो जाती है वरुन एक काफी महनते लड़का था इसलिए अकसर उसे ऑफिस की पाटीज में इंवाइट किया जाता था वरुन और रेश्मा साथ साथ पाटी में जाते थे और रेश्मा काफी सारा जंक बुट खा लेती थी, एक दिन वरुन उसे टोप कर बोलता है यार ये बाहर का ओयली खाना कितना हामफुल होता है बोडी के लिए, पता है कुछ तुम्हें? आप है न कुछ बताने के लिए? देखो रेश्मा, तुम्हें किड्नी स्टोन हो जाएगा, या फिर हार्ट इंजरीज भी हो सकती हैं, मैं तो सिर्फ फॉर्मैलिटी पुई करने के लिए पार्टी में आता हूँ वरुन ने रेश्मा को कुप समझाया, मगर ये तो भैस के आगी बीन बजाने जैसा था वो वरुन की बातों को नजर अंदास करते हुए, रोजाना जंगफूर खाने लगी, और कुछ दिन और बीटे गए, और एक बार फिर से रेश्मा के पेट में जोरदार दर्द हुआ, और वो चिलाने लगी वरुन, मेरे पेट में बहुत देज दर्द हो रहा है, दो लार्ज साइज डबल चिकन पीजा ओडर कर देता हूँ, बिल्कुल ठीक हो जाएगा मैं मजाग नहीं कर रही, मेरे पेंट में सच में बहुत दर्द हो रहा है रेश्मा मैं भी मजाग नहीं कर रहा, शायद तुम्हें भूग लगी है इसलिए मैं पीजा आउडर कर रहा हूँ, वैसे भी तुम्हारा तो फेवरेट है न अच्छा बाबा ठीक है, मैं अभी एंबुलेंस बुलाता हूँ ऐसा कहकर वरुन जल्दी से एंबुलेंस बुलाता है और रेश्मा को होस्पिटल ले जाता है तो इच देर बाद डॉक्टर वरुन की पास आखर कहते है पहले मैं आपको गुड नियूस देती हूँ, आप कुछ ही महीनों में बाब बनने वाले है और बैड नियूस यह है कि आपकी वाइफ को पाइल्स हो चुका है और वो कंटिनियूसली बढ़ता ही जा रहा है पाइल्स और रेश्मा को ऐसा कैसे हो सकता है डॉक्टर? मिस्टर वरुन आपकी वाइफ को काफी पहले से इंटिस्टाइन में इंफेक्शन है और यह बढ़ चुका है और साथ ही प्रेगनेंसी कंसीव करने की वज़े से उनके वैंस पर प्रेशर बढ़ा और यह पाइल्स में कनवर्ट हो चुका है डॉक्टर यह प्रोब्लम ठीक कैसे होगी? मिस्टर वरुन यह प्रोब्लम काफी जादा बढ़ चुकी है विकोज प्रेगनेंसी में दवाई नहीं खानी चाहिए जो पाइल्स की ट्रीटमेंट में यूज होती है यह मैडिसन्स हार्मोनल बैलेंस को बिगार सकती है जो कि आपकी होने वाले बच्चे के लिए काफी खतरनाक साबित हो सकता है प्लीज डॉक्टर कोई तो रास्ता होगा मिस्टर वरुन आपकी वाईफ की पुराने रिपोर्ट देखने के बाद ये पता चला है कि उनका दिल्ली में भी ट्रीटमेंट चल रहा था डॉक्टर इस बारे में मुझे कुछ नहीं पता देखिए मिस्टर वरुन नैच्रोल आयरुवेटिक मेडिसिन्स और एक्सरसाइज से उनका ट्रीटमेंट पॉसिबल है क्योंकि सर्जिकल मेतड हाईली डिस्की हो सकता है आप उनका घर पर ही ध्यान रखे घर पर बना हुआ खाना के लाए, फ्रूट्स के लाए, एक्सरसाइज करवाए सब कुछ ठीक चला तो दो महिने में ही सारी प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएगी डॉक्टर की कहे अनुसार फरूब्लम्स ने रेश्मा को अच्छे से देख फाल करके ठीक कर दिया और रेश्मा ने भी सारी चीज़े फॉलो करी और ठीक हो गई और एक प्यारे से बच्चे को जनम दिया अब रेश्मा बहार का खाना हमेशा हमेशा के लिए भूल चुकी थी और अब वो लोगों को फास्ट फूर और जगपूर से बचने की सलहा देती है रेश्मा सोशल मीडिया पर वीडियोस बना कर लाखों करोडों लोगों को फास्ट फूर से होने वाले नुकसान के बारे में अवेर कर रही है सोशल मीडिया पर वीडियोज बनाने की वज़ा से उसी कई सारे हेल्थी और ब्यूटी शो से भी एक्टरिंग के ओफर आने लगे हैं इतनी ज़्यादा पॉपुलर होने के बाद उसके आठिकल अब नियोस पेपर में छपते हैं इन सब चीजों के अलावा वो एक पाहोने का भी पर्स अच्छे से निभा रही है शीतल अपनी छोटी भावी के कमरे में जाती है और उन्हें अपने बॉइफ्रेंड रुद्र के बारे में बताते हुए बोलती है भावी मुझे आपको कुछ बताना है समझ नहीं आ रहा कैसे बताओ साफ साब पताओ ना क्या बात है इतना हिचकिचा क्यों रही हो अच्छा ये बात है तो ठीक है भावी मेरा ना एक बॉइफ्रेंड है जिसे मैं बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ और उसे शादी भी करना चाहती हूँ तो तुम इसमें इतना घबरा क्यों रही हो इतनी सी तो बात है अच्छा लड़का कौन है क्या मैं उसे जानती हूँ नहीं भावी आप तो उसे नहीं जानती पर हाँ वो बहुत अच्छा लड़का है और मुझे बहुत खुश रखेगा वो सब तो ठीक है और तुमने ये बात दिदी को बताई नहीं नहीं भावी ये बात अगर मैंने बड़ी भावी को बताई वो तो मुझे डाट कर ही चुप करवा देगी लेकिन उनकी मर्ची के बिना तो कुछ भी होना मुम्किन नहीं है शीतल ये बात जानती हो न तुम जी भावी ये बात तो मैं जानती हूँ लेकिन ये बात मैं उनसे कैसे कहूँ यही सोच कर मुझे डर लगे जा रहा है तुम कहो तो मैं बात करो तुम्हारे लिए उनसे हाँ भावी आप करके देखो मिनाक्षी और शीतर दोनों मिलकर रादिका के कमरे में चरी जाती है रादिका दोनों को एक साथ अपने कमरे में आता देख चौक जाती है और वो उन दोनों से बोलती है अरे क्या हुआ तुम दोनों एक साथ मेरे कमरे में क्या कर रही हो दीदी मुझे आप से कुछ बात करनी है असल में हम दोनों को आप से कुछ बात करनी है ऐसी कौन सी बात है हमारी शीतर जवान हो रही है आपको नहीं लगता उसके हाथ पिले कर देने चाहिए हाँ ये तो तुम सही कह रही हो बिल्कुल मैं भी कबसे यही सूच रही हूँ तो सिर्फ सोचती रहेंगे या कुछ करेंगी भी लड़का भी तो होना चाहिए न मिना ऐसे ही थोड़ीना हो जाती है शादी लड़का है न भावी शीतल ने ढून लिया है शीतल ये सच है और लड़का कोन है कबसे चल रहा है ये सब ये सच है भावी वो मेरी कॉलिज में ही पढ़ता है हम दोनों चार साल से एक साथ है और तुम हमें अब बता लई हो वैसे लड़के का नाम क्या है पहले बताकर क्या होता शादे के उम्र तो मेरे अब हुई है ना ये भी ठीक बात है अच्छा नाम क्या है उसका रूद्र तो घर पर बुलाओ रूद्र को ठीक है भावी मैं आज बुला लेती हूँ अच्छा मैं कॉलिज के लिए निकल रही हूँ आप दोनों से शाम को मिलती हूँ और मिनाक्षी भावी आप जरह मेरे साथ नीचे आना शीतल और मिनाक्षी अब नीचे आ जाती है नीचे आकर शीतल जल्दी से मिनाक्षी के गले लग जाती है फिर उससे बोलती है थाइक्यो सो मच भावी आज आपकी वज़ा से ये मेरी बहुत बड़ी टेंशन दूर हो गई अरे शीतल कैसी बात कर रही हो ये तो मेरा फर्स था अब तुम कॉलेज जाओ वरना लेट हो जाओगी ठीक है भाबी बाई अब शीतल वहाँ से चली जाती है और अपने कॉलेज पहुचकर वहाँ जाकर ये खुशकबरी रुद्र को सुनाती है पता है तुम्हें भाबी मान गई क्या लेकिन ऐसे कैसे मान गई मेरा मतलब है कि तुम ही कह रही थी कि वह बहुत स्ट्रिक्ट है इतनी असानी से नहीं मानेंगी हाँ मैंने कहा था ना कि मैं अपनी बड़ी भाबी से सीधा जाकर बात नहीं कर सकती फिर मैंने अपना दिमाग इस्तमाल किया और मैंने सारी बात अपनी जूटी भावी को बता दी फिर उनने अपने तरीके से बड़ी भावी से बात कर ली अच्छा तो ये बात है फिर क्या नतीजा निकला भावी ने न तुम्हें घर बुलाया है, वो तुमसे मिलना जाती है, तो तुम आज ही कॉलिज के बाद मेरी साथ घर चलना अच्छा ठीक है, मैं चलूँगा उनसे मिलने देखो, उनके सामने अच्छे से पेश आना, अच्छे से बात करना अगर तुम मुने अच्छे लगेना, तो ही रिष्टा मनजूर करेंगी, परना तो समझ जाओ हाँ बेवी समझ रहा हूँ, अब क्लास में चले फिर दोनों क्लास में चले जाते हैं, पूरा दिन कब पलक जबकते ही बीच जाता है, पता ही नहीं चलता फिर शाम को दोनों मिलकर शीतल के घर पर जाते हैं, शीतल घर के बाहर खड़े होकर रुद्र से बोलती है रुद्र बेवी, भाबी से बिलकुल आराम से बात करना, बिलकुल हजिटेट मत होना, कोई टेंशन बिलकुल मत लेना चिंता मत करो यार, मैं कुछ नहीं करूंगा ऐसा वैसा, अब चले अंदर हाँ ठीक है, चलते हैं दोनों मिलकर घर के अंदर आते हैं, अंदर पहुशते ही, शीतल मिनाक्षी को अवाज लगाते हुए उससे बोलती है बाबी, मैं घर आ गई शीतल की अवाज सुनकर मिनाक्षी बाहर आ जाती है, शीतल के साथ रुद्र को देखकर वो उनसे बोलती है अच्छा तो यही है वो जिससे हमारी शीतल प्यार करती है जी नमस्ते नमस्ते आप खड़े क्यों हैं अंदर आईए अराम से बैठिये शीतल इन्हें अंदर लेकर आओ मैं चाय नाश्ते का इंतजाम करती हूँ छी भाबी रुद्र आओ शीतल रुद्र को अंदर काइनिंग रूम में लेकर जाती है वहाँ वो दोनों बैठ कर बाते करने लगते हैं इतने में ही मिनाक्षी उनके लिए कुछ खाने को बना देती है फिर वो उनके लिए खाना लेकर जाती है और उनसे बोलती है ये लीजिये, पहले कुछ खा लीजिये, भूख लगी होगी न? जी, वो तो लग रही है, ठेंक्यू सो मच शीतल, चलो तुम भी इनके साथ खालो जी भावी, आप बैठी ही न? नहीं, तुम बाते करो, मैं थोड़ी देर में दीदी के साथ आती हूं जिसके बाद मिनाक्षी वहां से चली जाती है फिर शीतल और रुद्र बाते करने लगते हैं रुद्र शीतल से बोलता है यार, तुम्हारी ये वाली भावी तो बहुत अच्छी है हाँ, रुद्र वो तो मुझे भी पता है और जितनी अच्छी है ना उतनी समझदार भी है हाँ, वो तो दिखता है इनके चहरे से और बातों से और तुम्हारी बड़ी भावी, वो कैसी है? रुद्र जैसे ही ये सवाल करता है वैसे ही रादिका वहां आ जाती है और शीतल से बोलती है हाँ, शीतल, इन्हें बताओ कि तुम्हारी बड़ी भावी कैसी है? उसे वहां देखकर शीतल और रुद्र खड़े हो जाते है रुद्र रादिका से बोलता है नमस्ते बैठो, शीतल और रुद्र भी बैट जाते है अब मिनाक्ची भी वहां आ जाती है रादिका शीतल से बोलती है अरे शीतल, तुमने इन्हें बताया नहीं मेरे बारे में अभी तक ये पूछ रहे थे ना, जल्दी बताओ जी भावी, रुद्र ये मेरी बड़ी भावी रादिका है भावी, ये रुद्र है अरे वाह, नाम तो बहुत ही अच्छा है इनका वैसे आप पढ़ने के अलावा क्या करते है जी मैं अपने पापा का बिजनस देखता हूँ उनका टेक्स्टाइल का बिजनस है तो आप भी आगे जाकर यही करने वाले हैं जी नहीं, मैं एक मेकेनिकल इंजीनियर बनना चाहता हूँ ओ, अच्छा, खुद के पैरों पर खड़ा होना चाहते हो अच्छी बात है, पर क्या आप हमारी शीतल का अच्छे से खयाल रख पाओगे जी, बहुत अच्छे से रखूँगा शीतल का खयाल हम, मुझे आपका confidence काफी पसंद आया तो रूद्र, कल फिर आना, बाकी की बाते कल करते हैं जी, ठीक है भाबी, मैं इने गर के बाहर छोड़ कर आती फिर शीतल, रूद्र को घर से बाहर छोड़ने के लिए चली जाती है बाहर आकर, रूद्र शीतल से बोलता है क्या लगता है तुम्हें, तुम्हारी भाबी को मैं कैसा लगा? मुझे लगता है कि तुम उन्हें पसंद आगे इसलिए तुम्हें कल फिर बुलाया है हाँ, मुझे भी यही लगता है क्या पता कल वो हमारा रोका ही कर दे खैर, कल देखते हैं, अभी मैं चलता हूँ ठीक है, आराम से जाने रूद्र वहां से चला जाता है और शीतल भी घर में वापस आ जाती है अंदर आने के बाद शीतल मिनाक्षी के पास जाती है और उससे बोलती है भावी, आपको क्या लगता है रूद्र बड़ी भावी को पसंद आया होगा मुझे लगता है कि उन्हें रूद्र अच्छे लगे है पर हो सकता है कि कुछ और बात हो इसलिए उन्होंने दुबारा बुलाया है रूद्र को कल भावी मुझे तो सोच करी घबराट से हो रही है तुम बिल्कुल भी मत घबराओ और भगवान पर और अपने प्यार पर पूरा भरोसा रखो चलो अब तुम जाकर सो जाओ बहुत ठक गई होगी न कोई बात नहीं भावी मैं हो न मैं आपकी हेल्प कर देती हूँ फिर दोनों ननन भावी मिलकर बरतंद होने लगती है उसके बाद अपने अपने कमरे में सोने के लिए चली जाती है अगले दिन रुद्र वापस उनके घर आता है तो राधिका उससे बोलती है आओ बैठो और ये बताओ तुम तयार हो न मैं कुछ समझा नहीं तो मैं शीतल से शादी करनी है या नहीं जी वो तो करनी है जबी मैं यहां आया हूँ तो उसी के लिए पूछ रही हूँ तयार हो न जी मैं पूरी तरह तयार हूँ ठीक है फिर शीतल इधर आकर बैठो इनके साथ जी भावे शीतल रुद्र के साइड में बैठ जाती है और फिर रादिका मिनाक्षी से कहती है मीना जाओ कमरे में कुछ सामान पढ़ा है इसको लेकर आओ जी दीदी अभी लाती हो मिनाक्षी अंदर कमरे से समान लेकर आजाती है फिर रादिका रुद्र से बोलती है ये लो अंगूठी रुद्र और शीतल को पहना दो और आज से शीतल तुम्हारी जिम्मेदारी होगी जी ठीक है और मैं इस जिम्मेदारी को पूरी जिन्दगी बड़े ही प्यार से निभाऊंगा ये लो शीतल तुम भी पहना दो जी भग बहुत बहुत मुबारक हो फिर दोनो रादिका और मिनाक्षी के पैर चुकर उनसे आशिरवाद लेते हैं और कुछ दिनों बाद रादिका उनकी शादी भी करवा देती है फिर सब खुशी-खुशी अपनी जिन्दगी बिताने लगते हैं दोस्तों अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा